जहिंत, मैं SSP और आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसे ड्रग के बारे में जिस पर Government of India ने बैन लगा दिया था बट डेली हाई कोर्ट का डिफीजन आया है उसने कहा कि ये बैन रिजनेबल नहीं है और इस पर वैलिड इविडेंस नहीं है तो इस आधर पर डेली हाई कोर्ट ने इस बैन को हटा दिया है रिमूव कर दिया है आगे जानते हैं उस ड्रग के बारे में जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने बैन किया था और डेली हाई कोर्ट ने बैन रिमूव कर दिया उस ड्रग का नम है ऑक्सिटोसिन जैसा कि आप ज जो हमारे brain की hypothalamus में बनता है, वहां से transport होता है pituitary gland में, और pituitary gland से secret होता है, और ये male और female दोनों में पाए जाता है, और at the time of attraction, जो male और female में attraction होता है, at that time, ये oxytocin release होता है, और एक अला की pleasure feel होता है, एक सीज़ देखें कि female में at the time of delivery, oxytocin का level proper नहीं secret हो पाता है, तो at that time, oxytocin की injection दिये जाते हैं, ताकि labor को easy कराया सके और ये breast feeding में भी help करता है, लेकिन आईए हम जानते हैं कि government of India ने इस पर ban क्यों लगाया, दिखिए बैन के पीछे, जो reason दिये गए, उसमें एक था कि इसका dairy industry में misuse होना, जैसे कि जितने में livestock थे, यानि जो भी मारे milk producing animals थे, उनको ये injection दिया जाता था, तो वो milk production बढ़ जाता था, तो एक reason तो ये था, दूसरा reason था, ऐसा भी पाया गया कि सबजीयों की size को बढ़ाने के लिए भी oxytocin का use किया जाता रहा, जैसे कि कुकुंबर की case में, गौट्स की case में, वाटरमेलन की case में, तो कुकुंबर की case में, इंजेक्शन इसके दिये जाने से, सबजीयों की size बढ़ दी थी, तो ज्यादा revenue generate हो सकी है, तीन दो कारण ऐसे थे, जिसके आदार पर government of India ने ये ने निड़े लिया, कि जो oxytocin ने इसका production है, और manufacturing है, इसका selling है, वो केवल इंडिया में, करनाट का antibiotics and pharmaceuticals limited है, यहनि KAPL ही करेगी, but the problem was that, कि पूरी इंडिया में वो जो KAPL वो able नहीं थी, पूरी needs को fulfill करने के लिए, तिन सारी चीजों को देखते हुए, अभी जस्ट Delhi High Court ने इस bank को remove कर दिया है, और अब oxytocin अब private firms भी manufacture करेंगे और sell करेंगे, क्योंकि court ने ये आधार दिया है, कि इसका कोई organic साच नहीं है, कि इसका dairy industry में और फग्जियों में यूज किया जाता है, और अभी आप देख सकते हैं, कि WHO ने World Health Organization में साइध हो सकता है, जो oxytocin का misuse होता रहा है dairy industry और आपका vegetable industries में, तो साइध इस पर रोक लगे सकते हैं, क्योंकि WHO World Health Organization ने एक दूसरी जवाय जो है, ऐसे oxytocin के जमान कार्भी टोसिन, तो यह है जो कि Europe और USA बगरे में यूज किया जाता है, क्योंकि उसका dairy industry में वेजटेबल वाले यूज में जो करते हैं, वो side effect नहीं है, वहाँ पर यूज नहीं हो पायागा, safer होगा, तो ऐसे में इसका व्योग बढ़ेगा, तो यह एक information थी oxytocin का जो हमने आपको share किया, आगे फिर other videos में कुछ अलग information के साथ मिलेंगे, और तब तक हमारा YouTube channel Pharma and Leadership Academy, आप subscribe करिएगा, like कीजिएगा, share कीजिएगा, जैहिंग